Hello students, आज हम class 6 का chapter 9 करेंगे, तो देखो 9.3 करने से पहले हम उसका introduction पढ़ेंगे, इसके इंदर हम क्या करेंगे, कि first है अपना converting decimal into fraction, यानि आपको अगर कोई decimal number दे रखा है, तो उसे fraction में अपन कैसे convert करेंगे, तो यह मैंने आपको पहले भी सिखाया था, कि देखो decimal number है, decimal number कैस में point है कहीं, तो वो क्या होता है, अपना decimal number होते हैं, तो अब decimal number है ना, तो हमने क्या लिखा 0.25, अब देखो, point है ना, point को जब हम हटाएंगे, तो point के बाज कितनी digit है अपने, point के बाद अपनी 2 digit है, तो हम क्या लिखेंगे, 1 और 0, यानि नीची के आ जाएगा, अपना 100 जाएगा, तो इसे अपन कैसे लिख सकते हैं, 25 by 100, तो ये क्या हो गया, अपना fraction form में convert हो गया, तो देखो, decimal number था, point अगर हमने जब हटाया, तो point के बाद जितनी digit होती है, उतने ही नीचे कितना आ जाते हैं, अपने 0 आ जाते हैं, तो अब ये कितना हो जाएगा, 25 by 100 हो गय है, तो हम कैसे करेंगे, जैसे हमने लिखाना, ये 25 by 100, ये लिखा हुआ है आपके, तो आपको पता हैं, किस से कट हो रहा है, 5 से कट हो रहा है, या फिर आप 25 से भी कर सकते हैं, 25, 25, 25, 4, 100, ये हो जाएगा अपना, तो इसका कितना जाएगा, 1 by 4, तो ये भी answer है अपना, त उसी तरह कैसे, अगर इसका reverse कर दे हम, हाना, अगर हमें question नहीं है, पूछ ले कि आपको fraction, हाना, fraction converting decimal into, हम क्या लिखें, decimal, हाना, यानि अब इसका क्या हो गया, just reverse, कि अब आपको fraction number दे रखें, तो जैसे, अब आपन जैसी ही लेते हैं, 25 upon 100, इसी को उटा करते हैं, ताकि आ 0 है, नीचे 2, 0 है, तो हम क्या लिखते हैं, 25, और 1, और 2 के आगे क्या लगा देंगे, point, इस तरीके से, तो यह क्या हो जाएगा, fraction को decimal number में परने, convert कर दिया, इसी तरीके से, अब भी तो अपनों के पास 100 है, लेकिन आपको जैसे, ऐसे देते हैं, 2 by 5, हाना, यह दे दिया जब आपको, जिस तरह से मैंने, simple कर दिया था, इसको, अब इस तरह से आपको 2 by 5 दे दिया, तो अब आप बोरोगे, इसको कैसे convert करना है, हमको decimal में, तो अब आप क्या करोगे, कि हम कैसे करते हैं, देको decimal point अपन के से लगा लेते हैं, कि नीचे के आते हैं, अपने 10 के multiple सकती हूं, मैं 5 को 10 कैसे बना सकती हूं, मैं 2 से up and down, अगर मैं multiply कर दूँ, तो मैं 5 को 10 बना सकते हैं, तो और ये equivalent fraction अपन ने जब बढ़ा था, वो भी है, कि अगर कोई digit है, उसका equivalent fraction अपन को करना है, तो हम उसमें कोई भी equal digit को up and down multiply कर देते हैं, तब भी वो equivalent रहती, तब कितना हो जाएगा, टू टू जा, 4 और 5 टू जा, 10 हो जाएगे, हैंना, देखो, हमने 2 से क्यों करा, क्योंकि हमको नीचे 10 का multiple चाहिए, तब ही वो क्या हो जाएगा, easily decimal में convert हो जाएगा, क्योंकि अब देखो, जिसे 10 हैंना, अब हमने 4 by 10 लिख लिए, अब नीचे कितने 0 ह जाएगा, only 10 है, तो जब 1-0 होता है, तो किती डिजट के आगे point आता है, एक 0 है तो 1-0, 1 डिजट के आगे point लग जाएगा, तो कितना हो जाएगा, 0.4 हो जाएगा, अब देखो, point के आगे 0 पन इसलिए लगाते थे, क्योंकि simple point 4 नहीं लिखते हैंना, तो इसलिए point के आग हो जाए, आप 100 बनाओ, यह आपके उपर है, ठीक है न, तो अब हमने क्या करा, 2 से, मुझे पता था कि 5 को 2 से multiply करेंगे, तो कितना आजाएगा, अपना 10 आजाएगा, इसलिए अपने क्या करा, 2 से, अगर हम नीचे multiply करेंगे, तो मैं उपर भी करना पड़ेगा, अब ऐसे अगर आप नीचे multiply करो, और उपर ने करो, तो फिर क्या हो जाएगा, वो fraction अपना अलग हो जाएगा, equivalent नहीं होगा, क्योंकि देखो, जब मैंने 2 को up and down multiply किया, तो 4 by 10 आया, अगर अपने इसे cut करेंगे, 2 से 2 2s आ, 4, 2 5s आ 10, वापसे 2 by 5 मिल गया न, इसलिए, हाना, तो य तरह के से आप fraction को decimal में convert कर लोगी, नीचे जितने 0 है, उतने digit के आगे point लगा देंगे, उसी तरह से अगर decimal है, तो fraction में convert कर लेंगे, कि अगर decimal है, तो point है ताएगे, और नीचे उतने 0 लिख देंगे, तो 25 by 100 है यह, या दो इसको एसे भी छोड़ दो, आप ये भी answer सही है, और आप चाओ इसको easy करना, तो simple form में convert कर दिया, तो यह आजाएगा आपका, तो इस तरीके से ये दोनों part अपने हो गए, अब अपन करते हैं next, देखो next अपन यह वाला question लेते हैं, अब जैसे 21.14 दे रखा है आपको, अब इसको convert करना है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, 21. 21.14 है न, पॉइंट रटेगा, कितना आजाएंगे, 100 आजाएंगे, कितना हो जाएगा, 21, यह जाएगा अपना, 2114 upon 100, यह आगया, अब यह भी fraction form में, अब आप चाहो तो इसको open क्या कर सकते हैं, mix number में भी convert कर सकते हैं, या सबसे पहले आप इसको cut कर लो, हाना, cut करने के ब जाएगा, कितना हो जाएगा, 200, कितना हो जाएगा, 114, अब कितनी टाइम जाएगा, 1 टाइम जाएगा, कितना हो जाएगा, 100, 14, अब इसो mix fraction में, अपन कैसे लिखते हैं, 21 by, अभी कितना जाता है, 14 up, और यह 100 यहाँ पर डाउन में आ जाता है, इस तरीके से हो गया, तो यह हमारे क्या हो जाएगा, mix number हो गया, यह भी अपना सही है, और अगर आप चाहो, इसको और easy form में convert करना चाहो, तो यह answer भी हो गया, इसके इलावा, अगर आप इसको बोले कि नहीं है, हमें तो इसको और solve करना है, तो 21 as it is कर दो, यह है न, यह कर जाएगा, 270 40, 250 10, और 0, तो कितना जगा, 7 by 50, तो यह भी अपना answer है, क्योंकि यह और यह दोने equivalent है, तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं, और हम ऐसे भी लिख सकते हैं, देखो, इसको आप इस लिख देते हूं, यहापे, कितना हो जाएगा अपना, इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, तो यह भी हमारा answer है, यह भी हमारा answer है, हाना, अगर fraction में बोला है, ऐसे कर दो, mix number भी बोल दिया उसने, तो फिर आपको इस तरीके से करना है, और अगर आपको, आपकी मर्जी की नहीं में, और simple form में convert करना है, तो इन दोनों को cut कर दोगी, तो अपना answer यह जाएगा, 21, 7 by 50, ठीक है, तो यह answer हो जाएगा आपका, इस तरीके से आपको करना है, अब देखो, next है अपना convert by division, देखो, अब हमें क्या करना है, conversation, converse by division, कि हमको अब क्या करना है, इसको division वाले method से भी कर सकते हैं, तो एक तो यह है कि आप नीचे 110 के multiple बना दो, किसी भी digits से multiply करतो, तब भी हम decimal form में कर सकते अगर आपको इसा नहीं करना, तो आप क्या कर सकते हो, division करके भी, आप क्या नहीं कर सकते हो, decimal number, जैसे हमारे पास यह है, 217 by 8, यानि 8 का division करना है, तो 8 का division अपर नहीं किया है, तो देखो, पहले सबसे पहले किस से जाएगा, 21 लिया हमने, 2 times जाएगा, 16 हो जाएगा, जब जाएगा, तो आपने 56, तो आपने 56 ले लिए, माइनस करा तो 1 आगे, अब 1 में 8 का division जाएगा, जैसे इसको अपने यहां तक करें आपन, तो 1 बचा ना, 1 में 8 का division नहीं जाएगा, तो हमने क्या करा है, यह point लग रहा था ना, देखो यहां पर, तो अभी 27 तक, अब point है न time, तो 8 हो जाएगा, कितना होगी अपना 2, और अब 2 में नहीं जाएगा, तो फिर हम एक 0 केरी करेंगे उपर से हैं तो 20 हो जाएगा, अब कितनी time जाएगा, 2 times, तो 16 हो जाएगा, फिर minus करेंगे, तो 4, 4 में जाएगा, फिर एक 0 केरी करेंगे, तो 14 हो जाएगा, और कितनी करना है पॉइंट के बाद तक आपको डिविजन करना है उसके बाद भी जैसे यह तो जीरो आ लेकिन अगर नहीं आता तब भी आप क्या करते इसके बाद आपन छोड़ देते हैं कि 27.125 आ गया उसके बाद इसके आगे हमें करने की जरूरत नहीं होती तो देखो इसके पेविजन करें हमें एसे और दिविजन कर लिया कि जितना पॉइंट कि आ गई जितना डिजिट पेले नॉर्मल 8 में मैं ऐसा क्या multiply करूं कि मेरे पास क्या हो जाए या तो 100 या तो 10 या तो 1000 बन जाए तो 10 तो बन नहीं सकता 100 भी अगर अपन करना चाहें तो 100 भी नहीं बन ले रहा हाँ लेकिन अगर मैं 125 से up and down multiply हम कर दें अगर तो फिर ये क्या हो जाएगा कि 8 को जब हम 125 से multiply करेंगे तो कितना आजाएगा 1000 आजाएगा इसी तरह इन दोनों को जब multiply करेंगे तो अपने पास ये digit आजाएगी अब उसके बाद क्या है नीचे 10 के multiple आगया हमारे पास तो नीचे 3 0 है तो A 1 2 3 3 digit के आगे क्या लग जाएगा पॉइंट तो आप इस तरीके से भी कर सकते हो आप जाओ ऐसे कर लो आप जाओ ऐसे कर लो अगर उसमें कोशन में मैं अपना विकुछ वो कर दी है वो हाना कि भाई आपको division method से ही करना है convert हाना कि आप convert करें बट division से तो फिर आपको ऐसे करना है लेकिन अगर उसमें कुछ नहीं दिया आपको direct दे दिया कि आपको fraction number को decimal number में convert करना है तो फिर आपका मर्जी है आप किसी से भी करो हाना यानि हम क्या करेंगे denominator को ऐसे किसी डिजेट से multiply करेंगे कि वो क्या आजाए 10 का multiple आजाए तो इसको इस तरह कैसे करेंगे तो फिर यह आपको आगया अच्छे से अब हम क्या करेंगे अब नीचे 10 आगया ना तो नीचे 10 है तो कितनी डिजीट के आगये point लगेगा वन डिजीट के आगये point लग जाएगा अब इसको एसी नहीं छोड़ते है अपन इसके आगये क्या लगा देते हैं 0 तो 0.6 यह answer आजाएगा इस तरह के से अब miss fraction है आपको यह तो simple fraction था तो इ easy लगे ना उससे करना जरूरी नहीं दोनों से करो अब जैसे 15 है ना तो उसको as it is लिख दो फिप्लस का sign लगा दो और 3 by 5 इस तरह कैसे लिख देंगे अब हमारे पास क्या 3 by 5 है ना तो इसको हमें क्या करना है इसको हमको 5 को 10 का multiple बनाना है तो यह तो आगे as it is अभी 3 by 5 है इसमें up and down के से multiply कर दें 2 से तो 10 मन जाएगा ना अभी कितना हो जागा यह तो as it is इसमें कुछ नहीं करना है इसको एसे ही छोड़ना है इसे हो गया अब अगर इसको वापे से हम करें हा ना पॉइंट में तो इसका आंसर क्या हो जाएगा यह हो जाएगा और नीचे कितना 10 यह तो first method हो गया अगर आप बोलो कि नहीं हमको ऐसे नहीं करना तो चलो ऐसे मत करो ऐसे कर लेते हैं second method इसमें अब क्या करना है पहले हमें क्या दे रखा है miss fraction दे रखा तो सबसे पहले इसका simple form करना है तो आप क्या करोगे इसको इससे multiply कर गे इसमें add कर दोगे तो 15 5 जो भी आएगा फिर उसमें अपन प्लस कर देंगे अब इस 75 आगिया ना सबसे पहले क्या करोगे तेखो इसमें कर के बतारे है पहले इन दोनों का multiply ये तो आपको आता ही होगा तो कितना आगा अपना 75 आगिए अब हम क्या करते है ये जो 75 आया इसमें क्या करते है उपर इसको प्लस कर देते है तो 75 प्लस क्या कर देंगे 3 कितना आ जाएगा अपना 78 यानि इसको solve करने का तरी गया यह आपने अपने अपनी छोटी क्लास में भी पढ़ा होगा कि सबसे पहले हम क्या करते हैं इन दोनों का multiply करते हैं जो भी हमारी dj आई कितने 75 उसका प्लस कर देते हैं अपन numerator से है ना तो प्लस कर दिया हमने 3 कितना है 78 आया तो यानि कि हमने किया कर मिस fraction को simple fraction में convert कर दिया 78 by 5 आ जाएगा ठीक है अब हमें क्या करना है इसके बाद वही हमने कर दिया अब इसके बाद वही है कि आपको क्या करना है इसको simple form में convert करना है तो अब यहाँ पर 5 दे रखा है तो 5 दे रखा है तो आप क्या करोगे 10 का multiple चाहिए मुझे तो तो up and down 2 से multiply कर देंगे अपने तो कर दो यह कितना हो जाएगा 10 और यह इतना हो जाएगा अब देखो यहाँ पर 10 है न अपना तो 10 है तो कितने digit के आगे point आजाएगा पहले तो digit लिख दू अब अगर नीचे एक 0 है तो एक digit के आगे क्या लग जाएगा point लग जाएगा तो देखो दोनों में equal equal answer आ रहे न अपने अब आप चाहो तो ऐसे कर लो यह आप क्यों पर है कि आपको किस method से करना है इसको इससरी के से आपको question को करना है